Hello and welcome to DIVINE CONNECTION. कैसे हैं आप सब लोग? love vibration बहुत ही पावरफुल एनर्जी होती है जो हम अपने पार्टनर को या किसी भी पर्सन को भेजते हैं। अब love vibration को लेकर एक क्वेश्चन बार-बार मेरे पास आ रहा है और आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं। तो क्या क्वेश्चन आता है कि जब हम अपने पार्टनर को love vibration bhej rahe हैं तो क्या हमें उनसे बातचीत करनी बंद कर देनी चाहिए, उनके कॉल मैसेज का रिप्लाई नहीं करना चाहिए, या फिर मैं उनको ब्लॉक कर दूं, या अगर हम बात करते हैं तो किस तरीके से हम बात करें। तो आज मैं आपको क्लियर करने वाली हूँ ताकि आप किसी भी कंफ्यूजन में ना रहें। दो केसेस हो सकते हैं। अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, यानी आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक कर दिया है, या फिर बहुत कम बात होती है या बात ही नहीं होती है, तो आपको सिंपल love vibration भेजना है। उनको स्टॉक करने की ज़रूरत नहीं है, उनको किसी और, अ, नंबर से कॉल या मैसेज करने की ज़रूरत नहीं है। यकीन मानिए, आप जो एनर्जी उनको भेज रहे हैं वो एनर्जी उन तक पहुंच रही है और उसका रिज़ल्ट आपको बहुत जल्दी मिलेगा। दूसरा केस, आपकी बातचीत हो रही है, आपका पार्टनर आपको कॉल भी कर रहा है, मैसेज भी कर रहा है, तो इस केस में जब हम उनको love vibration bhej rahe हैं तो हम उनसे किस तरीके की बात करें। तो ऑफ कोर्स अगर आप उनको love vibration bhej rahe हैं, दैट मीन्स सामने से कुछ ऐसा है जो आपको लगा कि आपको love vibration भेजने की ज़रूरत है, यानी कि जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं रिलेशनशिप में वो चीज़ नहीं मिल रही है, तभी आप love vibration bhej rahe हैं। तो जब आपका पार्टनर आपको कॉल या मैसेज करता है तो आप सिंपली उनसे बात कीजिए, फॉर्मेलिटी वाली बात कीजिए। जो भी आपकी शिकायतें हैं उनके साथ, जो भी आप कहना चाहते हैं उनके साथ, वो सारी चीज़ें आप love vibration में ऑलरेडी कह रहे हैं, वो एनर्जी के थ्रू उनके पास पहुंच रही है। तो आपको कॉल या मैसेज में वो सारी चीज़ें कहने की ज़रूरत नहीं है, उनसे लड़ने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी उनसे उनके साथ क्लियर करने की ज़रूरत नहीं है। जितना वो पूछे उतना आपको रिप्लाई देना है और नॉर्मल बात करना है। बातचीत बंद करने की भी ज़रूरत नहीं है कि मैं उनके कॉल या मैसेज को इग्नोर करूं, ये सारी चीज़ें करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आपका मन करता है कॉल या मैसेज करने का, आप वो भी कर सकते हैं। जितना आपको लगे बात करने की ज़रूरत है उतना कीजिए, लेकिन अननेसेसरी आपको लग रहा है कि मुझे कुछ गुस्सा आ रहा है, मुझे कुछ नेगेटिव चीज़ें मुझे आ रही है, उन, उनके साथ मुझे बोलने का मन कर रहा है, उनको गुस्सा करने का मन कर रहा है, बातें सुनाने का मन कर रहा है, या फिर कुछ भी कहने का मन कर रहा है, प्लीज़ इस चीज़ को अवॉइड कीजिए, क्योंकि आप एनर्जी के थ्रू ऑलरेडी अपनी बातें उन तक पहुंचा रहे हैं। तो एनर्जी को अपना काम करने दीजिए। बिल्कुल कंफ्यूज होने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि मैं डायरेक्टली उनसे बात कर लूँ। अगर आप डायरेक्टली बात कर सकते तो आप love vibration उनको नहीं भेजते। तो आप जब आप love vibration bhej rahe हैं, उस एनर्जी को काम करने दीजिए, अपनी एनर्जी पर यकीन कीजिए और देखिए किस तरीके से love vibration असर करती है।
तो आई थिंक आपका ये कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा। तो इस चीज़ का बिल्कुल ख्याल रखिएगा कि आपको मैसअप नहीं करना है, आपकी एनर्जी काम कर रही है, उसका रिजल्ट आपको जल्दी दिखाई देगा। So thank you so much for watching my video. Bye.